Hello guys, this is Shiksha Upadhyay. आप सभी का हमारे YouTube channel B.El.Ed course पर हार्दिक स्वागत है। गाइस, आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं MCQ type questions B.El.Ed first year के लिए। जैसे कि आप सभी जानते हैं, B.El.Ed फर्स्ट ईयर का थर्ड पेपर है लैंग्वेज एंड सोशल साइंस, उसका फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो गया है और सेकेंड यूनिट का फर्स्ट टॉपिक जो कम्युनिकेशन है, वर्बल नॉन वर्बल, वो भी कंप्लीट हो गया है। फिर उसके बाद उसमें है the concept of universal grammar. Universal grammar का मतलब होता है सार्वभौमिक व्याकरण। तो गाइज आज के, आज का जो ये वीडियो है बहुत छोटा सा है। इसका जैसे यूनिवर्सल ग्रामर का मैंने जब इसके पहले कम्युनिकेशन आपको, आपके साथ डिस्कस किया था, तब वहाँ पर भी थोड़ा यूनिवर्सल ग्रामर के बारे में बताया था आप लोगों को। तो चलिए गाइज उसी को कंटिन्यू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, सार्वभौमिक व्याकरण यूजी यानी कि यूनिवर्सल ग्रामर संबंधित है। तो अगर सार्वभौमिक व्याकरण की बात आए तो गाइस सबसे पहले हम जान लेते हैं कि सार्वभौमिक व्याकरण है क्या। तो संसार में जितनी भी दुनिया की भाषाएं हैं वो एक मूल व्याकरण से निकली हैं, जिनमें कुछ ना कुछ कॉमन रहती हैं। और मनुष्य का जो ब्रेन रहता है वो रूल्स को जनरेट करता है। तो सार्वभौमिक व्याकरण का मीन्स यही होता है। तो इससे संबंधित है नोएम चॉम्स्की, तो इसका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर गाइस नेक्स्ट है, नोम चॉम्स्की कहाँ के निवासी थे? तो गाइस ये यूएसए यानी अमेरिका के निवासी थे। फिर गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्वप्रथम किसने यानी किस दार्शनिक ने भाषा संबंधी अपने अवलोकनों में पाया था कि दुनिया की सारी भाषाएं एक ही व्याकरणिक ढांचे पर आधारित है? तो गाइस ये आंसर हो जाएगा फर्स्ट रोजर बेकन ने पाया था सबसे पहले, जो कि इंग्लैंड के हैं। फिर गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सिद्धांतकारों ने शिशु के मानस को कोरा का, कोरा कहा था? यानी जो चाइल्ड होता है या जो शिशु होता है उसका जो ब्रेन होता है वो कोरा, कोरा होता है। तो गाइस ये जो अनुभववादी सिद्धांतकार हैं ये माने थे कि जो शिशु होता है उसका जो ब्रेन होता है वो कोरा होता है, जबकि जो नॉम चॉम्स्की हैं ये कहते हैं कि जो चाइल्ड होता है वो जब शिशु बचपन में यानी रहता है इन्फेंसी एज में, तब फिर वो एक इनेट कैपेसिटी लेकर जन्म लेता है, उसी के द्वारा वह धीरे-धीरे अपने भाषा का विकास करता है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you guys, thanks for watching.